तो दोस्तों आज की इस वीडियो में बताने वाला हूं कि Redmi के इस मोबाइल में आप किस तरीके से fingerprint लॉक लगा सकते हो। तो fingerprint लॉक लगाने के लिए सबसे पहले आपको सेटिंग में जाना है। सेटिंग में जाने के बाद आपको क्या करना है, नीचे की तरफ आ जाना है और यहाँ पर ऑप्शन मिल जाएगा पासवर्ड एंड सिक्योरिटी। देख पा रहे हो पासवर्ड एंड सिक्योरिटी, इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर ऊपर लिखा हुआ है fingerprint अनलॉक, यहाँ पर देख पा रहे हो fingerprint अनलॉक लिखा हुआ है, इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद पैटर्न या पिन या पासवर्ड तीनों में से किसी पर भी क्लिक कर लीजिए। तो यहाँ पर मैं पैटर्न पर क्लिक करता हूँ और यहाँ से आपको गॉट it का ऑप्शन आ जाएगा, तो आप गॉट it पर क्लिक कर दीजिए। जैसे आप गॉट it पर क्लिक करेंगे तो आपको अपना पैटर्न डाल देना है जो भी आप रखना चाहते हो। उसके बाद फिर से डालना है दोबारा से और कंफर्म करना है। कंफर्म करने के बाद गाइज यहाँ पर आपको बोल रहा है कि fingerprint लगाइए, तो आप अपने fingerprint जो दिया गया आपके बटन पे उस पर क्लिक करके इसमें fingerprint लगा दीजिए। तो यहाँ पर मैं fingerprint जो है ऐड कर देता हूँ और आपको भी स्कैन करवा देना है इस तरीके से fingerprint. ध्यान से देखना गाइज, fingerprint ऐड हो चुका है और यहाँ पर डन आ चुका है। डन पर क्लिक करना है। अब आपका fingerprint जो है लॉक लग चुका है। तो इस तरीके से आप fingerprint लॉक लगा सकते हैं।